तो देखो, हर साल बहुत सारी मूवीज़ रिलीज़ होती हैं, चाहे वो Bollywood, टॉलीवुड या Hollywood क्यों ना हो, सब जगह बहुत सारी मूवीज़ रिलीज़ होती हैं। पर ज़रूरी नहीं कि सारी मूवीज़ ही ब्लॉकबस्टर हो, सारी मूवीज़ ही आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस करें। कुछ ऐसी मूवीज़ भी होती हैं जिनका बजट हाई होता है, पर वो Box Office पे बहुत ही गंदे तरीके से Box Office परफॉर्मेंस करती हैं, जिसकी वजह से उनको एक बिगेस्ट फ्लॉप डिक्लेयर कर दिया जाता है। तो वैसे ही इस वीडियो में मैं ऐसी पंद्रह मूवीज़ के नाम बताऊंगा जो कि दुनिया की सबसे बड़ी flop movies है, यानी कि इन सारी मूवीज़ को सबसे ज़्यादा लॉस सफ़र करना पड़ा है। तो चलिए फिर इस वीडियो को यहाँ से शुरू करते हैं। और हाँ, एक बात और, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो देखो, मैं इस मूवी में वो मूवीज़ को नहीं काउंट करूंगा जो कि साइमल्टेनियसली थिएटर के साथ साथ ओटीटी प्लेटफॉर्म पे भी रिलीज हुई थी, क्योंकि ऑब्वियसली उनका Box Office collection OTT की वजह से इफेक्ट तो होगा ही। इसी की वजह से मैं उन सारी मूवीज़ को नहीं रखूंगा, जैसे कि ऑनवर्ड हो गई, जंगल क्रूज हो गई और मुलान हो गई। ऐसी सारी मूवीज़ को मैं इस वीडियो में नहीं रखने वाला हूँ। तो चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। जो फिफ्टीन पे आती है उसका नाम है मॉन्स्टर ट्रक्स। ये आई थी दो हज़ार सोलह में और ये एक मॉन्स्टर एक्शन कॉमेडी मूवी थी और इस मूवी को लगभग एक सौ नौ से लेकर एक सौ तेईस मिलियन तक का लॉस हुआ था। यानी कि अगर मैं इसको अपने इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करूं तो ये आठ सौ पचास मिलियन के ऊपर का होता है। अब इसी के साथ बढ़े फोर्टीन पे, तो फोर्टीन पे आती है Sinbad legend of the seven seas और ये आई थी दो हज़ार तेईस में, सॉरी <laughs> ये आई थी दो हज़ार तीन में और ये एक एनिमेटेड एडवेंचर मूवी थी। इस मूवी का जो लॉस था वो 967 करोड़ का था, यानी कि अगर मैं इसको मिलियन में बताऊं तो ये 125 मिलियन का लॉस इस मूवी को हुआ था। अब इसी के साथ में थर्टीन पे, तो थर्टीन पे आती है दी थर्टीन वॉरियर, जो कि आई थी 1999 में और ये मूवी एक हिस्टोरिकल फिक्शन एक्शन मूवी थी जो कि बेस्ड थी नॉवेल पे और इस मूवी को अप्रॉक्स हजार करोड़ का लॉस हुआ था, यानी कि 129 मिलियन का। अब इसी के साथ बढ़े ट्वेल्थ पे, तो ट्वेल्थ पे आती है Terminator Dark Fate, जो कि आई थी दो हज़ार उन्नीस में और ये एक साइंस फिक्शन मूवी थी और इसे भी Box Office पे हजार करोड़ के ऊपर का लॉस हुआ था, मतलब 130 मिलियन का। तो अगर आपको वीडियो इंटरेस्टिंग अभी तक लग रही है तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को लाइक कर दो। तो इलेवेंथ पे आती है अ रिंकल इन टाइम, जो कि आई थी दो हज़ार अठारह में और ये भी एक साइंस फैंटेसी एडवेंचर मूवी है और इसको 130.6 मिलियन का लॉस हुआ था, यानी कि एक हजार चौदह करोड़ का। अब इसी के साथ बढ़े टेंथ पे, तो टेंथ पे आती है एमसीयू की डार्क फियोनिक्स और ये आई थी दो हज़ार उन्नीस में, इसको भी 133 मिलियन का लॉस हुआ था और अगर मैं इसको कन्वर्ट करूं इंडियन में तो ये भी हो जाता है एक हजार तीस करोड़। तो नाइन्थ पे आती है The Matrix Resurrections, जो कि आई थी दो हज़ार इक्कीस में और ये भी एक साइंस फिक्शन बेस्ड मूवी थी और इसको भी 1.38 मिलियन का लॉस हुआ था और इसको मैं अगर इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करूं तो ये एक हजार अड़सठ करोड़ का हो जाता है। इतनी Bollywood की मूवीज यहाँ तक मुश्किल से कमा पाती हैं और ये लोग लॉस करके बैठे हैं, सही है। वहीं बढ़े आगे एट्थ पे, तो एट्थ पे आती है Mars Needs Moms. ये आई थी दो हज़ार ग्यारह में और ये भी एक एनिमेटेड साइंस फिक्शन मूवी थी और इस मूवी को एक सौ चौवालीस मिलियन का लॉस हुआ था, एक सौ चौवालीस मिलियन का। अगर मैं इसको कन्वर्ट करूं इंडियन रुपीज में तो ये लगभग हो जाता है एक हजार एक करोड़। तो बढ़े सेवन पे, तो सेवन पे आती है पैन। ये भी एक फैंटेसी मूवी थी जो कि आई थी 2015 में और इसका भी जो Box Office लॉस हुआ था वो 150 मिलियन का था। अगर मैं वही 150 मिलियन को कन्वर्ट करूं इंडियन करेंसी में तो ये हो जाता है एक हज़ार एक सौ अड़सठ करोड़। अब बढ़े सिक्स पे, तो सिक्स पे आती है टुमारोलैंड, जो कि एक साइंस फिक्शन बेस्ड मूवी थी और ये आई थी 2015 में और इसको जो लॉस हुआ था वो भी 150 करोड़ के अप्रॉक्स हुआ था और इसको भी मैं कन्वर्ट करूँ तो सेम एज पैन, ये भी एक हज़ार एक सौ इकसठ करोड़ के लगभग का नुकसान हुआ था Box Office collection पे। टॉप फाइव पे फिफ्थ पे आती है Battleship, जो कि एक science fiction alien based movie थी और ये आई थी 2012 में और इसका जो लॉस हुआ था वो भी 150 मिलियन का था। अब इसी के साथ बढ़े फोर्थ पे, तो फोर्थ पे आती है King Arthur Legend of the Sword और ये मूवी एक epic fantasy action adventure movie थी और ये आई थी 2017 में और इसको जो लॉस हुआ था वो 153 मिलियन के लगभग हुआ था। अगर वहीं मैं 153 मिलियन को इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करूं तो ये कहीं ना कहीं एक हज़ार एक सौ पचासी करोड़ का हो जाता है। तो थर्ड पे आती है Mortal Engines, जो कि आई थी 2018 में और इस मूवी को जो लॉस हुआ था वो 174.8 मिलियन का हुआ था। अगर मैं इसको इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करूं तो ये हो जाता है 1348 करोड़, जो कि बहुत ज्यादा है। और जो सेकंड पे आती है वो है The Lone Ranger और ये मूवी आई थी 2013 में और ये एक अमेरिकन वेस्टर्न बेस्ड मूवी थी। इस मूवी को जो लॉस हुआ था वो 160 मिलियन से 190 मिलियन के अप्रॉक्स लॉस हुआ था, यानी कि बहुत ज्यादा। और अगर मैं इसको कन्वर्ट करूं इंडियन करेंसी में तो ये 1240 से लेकर 1471 के बीच में इसको लॉस हुआ है। अब बड़े फर्स्ट पे, यानी कि जिसको biggest box-office bomb कह सकते हैं, यानी कि biggest flop movie in the world, तो उसका नाम है John Carter, जो कि आई थी 2012 में और ये डिज्नी की तरफ से आई थी। ये भी एक साइंस फिक्शन एक्शन फिल्म थी। तो और इस मूवी को जो लॉस हुआ था वो 200 मिलियन के अप्रॉक्स हुआ था, यानी कि 1550 करोड़ का लॉस हुआ था इस मूवी को। फिर यहीं तक था अपना वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।